Hello everyone, welcome to HVS studies. तो दोस्तों आज रहेगी 19 मार्च और आज आपका कोई भी एग्जाम नहीं है SSC CHSL exam 2023 का। अब आपकी दो शिफ्ट और रह रही हैं, दो डेज की आपकी शिफ्ट्स रह रही हैं, तो 20 मार्च की और 21 मार्च दो दिन आपका एग्जाम्स और होने वाले हैं। तो उनके लिए मोस्ट एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस और मोस्ट रिपीटेड क्वेश्चंस को आज हम इस वीडियो में कवर करेंगे। ये सभी क्वेश्चंस आपके एग्जाम बेस्ड क्वेश्चंस होंगे। जिस टाइप के क्वेश्चन, जिस पैटर्न पे आपके क्वेश्चन पूछे गए हैं सीएचएसएल के 2023 के एग्जाम्स में, उसी टाइप के क्वेश्चंस आज आपको इस वीडियो में मिलने वाले हैं। अगर आपको वीडियो पसंद आए, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें। यहाँ पे आप एक चीज को और ध्यान रखें कि जो सबसे ज्यादा रिपीटेड क्वेश्चंस हैं, जो जिस टॉपिक से सबसे ज्यादा रिपीट हुए हैं आपके क्वेश्चंस, आज हम उन नौ टॉपिक्स को कवर करेंगे फुल डिटेल में, जिससे करीब करीब आपके सात से आठ बार जो क्वेश्चंस रिपीट हुए हैं उनको हम यहाँ पे टॉपिक को लेके चल रहे हैं। तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं हमारे पहले क्वेश्चन से। तो हमारा पहला क्वेश्चन है, Abhinav Bindra won the gold medal in which Olympic games. तो अभिनव बिंद्रा ने किस ओलंपिक खेल में स्वर्ण पदक जीता था? तो इसमें हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा 2008 बीजिंग ओलंपिक। 2008 में जो बीजिंग ओलंपिक हुए थे उसमें गोल्ड मेडल जीता गया था अभिनव बिंद्रा के द्वारा। अब जरूरी नहीं है कि आपसे सेम क्वेश्चन पूछ लिया जाए, यहां पे हम एक क्वेश्चन में एक टॉपिक को कवर करते हुए चलेंगे। तो ये जो टॉपिक हो जाता है हमारा ओलंपिक गेम्स का, ये अभी तक जितनी भी आपकी शिफ्ट्स हुई हैं उसमें आपके करीब 20 से ज्यादा बार, 20 से ज्यादा क्वेश्चंस आपके ओलंपिक से पूछे गए हैं। तो आगे आने वाली जो शिफ्ट है, जो आपकी 20 तारीख की और 21 तारीख तारीख की रहेंगी, तो उनमें जो पैटर्न अभी तक एसएससी ने फॉलो किया है उसी उसी पैटर्न को फॉलो किया जाएगा। तो ये टॉपिक्स जो सबसे ज्यादा रिपीट होंगे उनके हम यहाँ पे कवर करेंगे। तो ओलंपिक को देख लेते हैं अब यहाँ पे। तो ओलंपिक जो मेडल्स इंडिया के द्वारा जीते गए हैं उनकी बात करेंगे तो 1952 में हेलसिंकी में हुआ था आपका ओलंपिक, जिसमें केडी जाधव ने रेसलिंग की फील्ड में भारत को ब्रॉन्ज मेडल दिलाया था। जो हमारा इंडिपेंडेंस है उसके बाद से यह हमारा सिंगल में पहला मेडल हो जाएगा। फिर हमारा 1996 में एटलांटा में हुआ था, जिसमें लिएंडर पेस के द्वारा टेनिस की फील्ड में ब्रॉन्ज दिलाया गया। 2000 में सिडनी ओलंपिक, काफी ज्यादा करीब करीब तीन से चार बार क्वेश्चन तो आपसे यही पूछ लिया गया कि कर्णम मलेश्वरी ने कौन से ओलंपिक में मेडल जीता था, फिर किस फील्ड से रिलेटेड है, तो ये वेट लिफ्टिंग से रिलेटेड है, इन्होंने कौन सा मेडल जीता था, तो इन्होंने ब्रॉन्ज मेडल जीता था। तो ये आपके क्वेश्चन कर्णम मलेश्वरी से अभी तक पूछे जा चुके हैं। 2004 में आपका एथेंस में हुआ था, जिसमें आर एस राठौर ने शूटिंग में सिल्वर मेडल जीता। 2008 में बीजिंग ओलंपिक में अभिनव बिंद्रा ने शूटिंग में भारत को गोल्ड दिलाया। इनके साथ साथ दो लोग और रहेंगे जिन्होंने मेडल दिलाया और पहली बार इंडिया ने एक ओलंपिक में तीन मेडल को जीता था। दूसरे आपके सुशील कुमार रहेंगे जिन्होंने रेसलिंग में ब्रॉन्ज दिलाया था, और विजेंद्र कुमार रहेंगे जिन्होंने बॉक्सिंग में ब्रॉन्ज दिलाया था। इसके बाद 2012 में हमारा लंदन ओलंपिक हुआ जिसमें विजय कुमार ने शूटिंग में सिल्वर दिलाया, सुशील कुमार ने दोबारा से रेसलिंग में इस बार सिल्वर मेडल दिलाया था, पिछली बार ब्रॉन्ज मेडल दिलाया था। मैरी कॉम ने भी बॉक्सिंग में ब्रॉन्ज दिलाया, सा, साइना नेहवाल ने बैडमिंटन में ब्रॉन्ज दिलाया, गंगा नारंग ने शूटिंग में ब्रॉन्ज और योगेश दत्त ने रेसलिंग में ब्रॉन्ज दिलाया। फिर 2016 में हुआ रियो डी जेनेरियो में, जिसमें साक्षी मलिक ने रेसलिंग में ब्रॉन्ज दिलाया और पीवी सिंधु ने बैडमिंटन में सिल्वर दिलाया। दो मेडल हमने ये जो अभी हुआ है इससे पिछले वाले में जीते थे। फिर जो अभी हमारा हुआ है 2020 का टोक्यो ओलंपिक, इसमें नीरज चोपड़ा ने जेवलिन थ्रो में भारत को गोल्ड दिलाया, सिल्वर जीता गया मीराबाई चनू के द्वारा वेटलिफ्टिंग में, रवि कुमार दहिया ने रेसलिंग में दिलाया silver medal, bronze medal PV Sindhu ने, बजरंग पूनिया ने, लवलीना बोरगोहेन ने और इंडिया की हॉकी टीम ने। तो टोटल हमने कितने मेडल जीते? टोटल हमने सेवन मेडल्स जीते हैं आपके टोक्यो ओलंपिक में, जिसमें हमारा एक गोल्ड रहेगा, दो हमारे सिल्वर हो जाएंगे मीराबाई चनू का और रवि कुमार दहिया का, और हमारे टोटल चार ब्रॉन्ज मेडल्स हो जाएंगे। आपसे एग्जाम में क्वेश्चन ये पूछे जा चुका है कि इंडिया ने टोक्यो में टोटल कितने मेडल जीते थे, उसमें आपका करेक्ट आंसर सेवन था। फिर आपसे पूछा गया कि इंडिया ने सिल्वर मेडल कितने जीते, तो उसमें आपका करेक्ट आंसर था दो। और आपसे फिर क्वेश्चन पूछा गया कि मीराबाई चनू ने मतलब सबसे पहले जो ओलंपिक में मेडल दिलाया था वो किसने दिलाया था टोक्यो में, तो वो मीराबाई चनू ने सबसे पहले वेट लिफ्टिंग में भारत को सिल्वर मेडल दिलाया था। तो ये क्वेश्चंस हैं और इस टॉपिक से आपके मल्टीपल क्वेश्चंस एग्जाम्स में पूछे जा चुके हैं। मोस्ट इंपॉर्टेंट आपका ये टॉपिक हो जाएगा एग्जाम्स के लिए। तो इसी तरीके से जो टॉपिक है जिससे सबसे ज्यादा आपके क्वेश्चन बन रहे हैं उस टॉपिक को हम कवर करते हुए चलेंगे हर एक सिंगल क्वेश्चन में। यहाँ पे हमने पहले क्वेश्चन में जो ओलंपिक का टॉपिक है उसको पूरे को हमने कवर कर लिया है। अगला क्वेश्चन देखते हैं हमारा। तो हमारा अगला क्वेश्चन है, who among is the author of the book train to Pakistan. तो ट्रेन टू पाकिस्तान पुस्तक के लेखक कौन है? जो बुक्स एंड ऑथर का टॉपिक रहा है ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक रहा है आपके एग्जाम्स के लिए, और पीछे आपकी काफी सारी शिफ्ट्स रहेंगी जिसमें लगातार बुक्स एंड ऑथर से क्वेश्चन देखने को मिले हैं। तो इस टॉपिक से भी आपके अभी तक टोटल 18 से 20 क्वेश्चन सारी शिफ्ट्स के मिला के पूछे जा चुके हैं। तो इसमें हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा खुशवंत सिंह। खुशवंत सिंह के द्वारा बुक लिखी गई है ट्रेन टू पाकिस्तान। अब इस क्वेश्चन का, इस टॉपिक का मतलब ये नहीं है कि इसी क्वेश्चन को हम तैयार करें या फिर इस टॉपिक को अगर हम जो रिवीजन कवर कर रहे हैं यहीं से आपको क्वेश्चन मिल जाए, लेकिन आपको ये जो टॉपिक है पूरा डिटेल में कवर करना होगा क्योंकि ये बहुत वाइड टॉपिक है आपका, एग्जाम में क्वेश्चन काफी बन रहे हैं। तो बुक्स एंड ऑथर्स की अगर बात करें तो माई अनफॉरगेटेबल मेमोर ममता बनर्जी की बुक है, आपकी रेशनलाइज्ड रोमन फ्रॉम कश्मीर, ये आपकी रहेगी डॉक्टर आर एल दत्त की। स्ट्रिक्टली पर्सनल मनमोहन और गुरशरण, ये आपकी दमन सिंह की बुक रहेगी। The wrong enemy America in Afghanistan 2001 से 2014 कैलोट गैल की रहेगी। Lal Bahadur Shastri lessons in leadership Pawan Chaudhary की रहेगी। वॉकिंग विद जायंट रहेगी आपकी जी रामचंद्रन की, जो कि फॉर्मर फाइनेंस सेक्रेटरी हैं इंडिया के। क्रूजर और कैंस्पिटर आपका कॉलगेट एंड अदर ट्रुथ, ये आपकी पीसी पारिक की रहेगी। दी एक्सीडेंटल प्राइम मिनिस्टर आपकी संजय बारू की रहेगी। गॉड ऑफ एंटार्क्टिका रहेगी मास्टर यशवर्धन शुक्ला की। My years with Rajiv and Sonia R D आपकी प्रधान की। Khushwant Nama the life of my lesson autobiography है खुशवंत सिंह की। फिर आपकी synthesis creating God in the internet age Alexander Bard की रहेगी। One life is not enough Natwar Singh की आपकी बुक हो जाएगी। तो ये आपकी कुछ इंपॉर्टेंट बुक्स हैं, बाकी सेपरेट वीडियोस बुक्स की आपको चैनल पे प्रोवाइडेड है। आपको हर एक टॉपिक की सेपरेट वीडियो हमारी PLAYLIST है ऑल STATIC GK topic के नाम से, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में है, आप उसमें सेपरेट वीडियोस को देख सकते हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं। फिर हमारा अगले क्वेश्चन पे बढ़ने से पहले हम आपको बताना चाहते हैं कि 9 मार्च से लेके 15 मार्च तक की आपकी जो भी सारी शिफ्ट्स हुई हैं, उनके जो क्वेश्चंस हैं उनको एक्स्ट्रा फैक्ट के साथ हर एक क्वेश्चन को फुल डिटेल में आपको प्रोवाइड कराया गया है इस ई बुक में। ये जो ई बुक है ये सिर्फ आपको 24 रुपीज में मिल रही है, आप इसको बाय कर सकते हैं क्योंकि एग्जाम्स में आपके 60 टू 70% जो क्वेश्चंस हैं वो सेम टॉपिक से पूछे जा रहे हैं जो आपके बार-बार रिपीट हो रहे हैं। अगर आप इंटरेस्टेड हो तो लिंक डिस्क्रिप्शन में है, आप डिस्क्रिप्शन में जाके इस ई बुक को बाय कर सकते हैं। पेमेंट करने के बाद अगर आपको फाइल डाउनलोडिंग में कुछ भी इशू आता है तो नीचे हमारी जीमेल आईडी है, आप इस पे हमको डायरेक्टली मेल कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं हमारा। तो हमारा अगला क्वेश्चन है कि Gopi Krishna is related to which dance form of India. तो गोपी कृष्ण का संबंध भारत की किस नृत्य शैली से है? तो ये क्वेश्चन हम डेली दो तीन दिन से रिवीजन के फॉर्म में कवर कर रहे हैं क्योंकि ये जो क्वेश्चन है आपका dancers related to dance forms, ये जो अभी आपकी पीछे तीन चार शिफ्ट्स हुई हैं उसमें बहुत ज्यादा क्वेश्चंस आपके इस टॉपिक से बने हैं। इसमें हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा कथक। कथक जो डांस फॉर्म है उससे रिलेटेड है गोपी कृष्ण। अब यहाँ पे कुछ डांसर्स को हम कवर करेंगे। ये टॉपिक भी मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक रहा है, इसकी सेपरेट वीडियो भी चैनल पे अपलोडेड है। तो कथक रिलेटेड कुछ डांसर्स हैं आपके बिरजू महाराज, गोपी कृष्ण, शंभू महाराज, सितारा देवी, प्रेम श्रीमला और मिस्टर एस हजारीलाल, के लखिया। भरतनाट्यम से रिलेटेड हो जाएंगी टी बाला सरस्वती, रुक्मिणी देवी अरुंदले, यामिनी कृष्णमूर्ति, वैजयंती माला, आनंद शंकर जयंत, C V Chandrashekhar, M के सरोज शांता और वीपी धनंजया। फिर आपके मणिपुरी डांस से रिलेटेड हैं अंबू सिंह, बीनो देवी, राजकुमार सिंहजीत सिंह।
आपका मोहिनीअट्टम डांस फॉर्म से रिलेटेड हो जाएंगी के के अम्मा, जिनको के के पवित्रन के नाम से भी जाना जाता है, और आपकी कनक रिले। चाउ डांस से रिलेटेड है आपके मखर द्वाजा दरोगा और गोपाल प्रसाद दुबे। ओडिसी से रिलेटेड हो जाएंगे केलूचरण महापात्रा, जिनको के महापात्रा भी आपको ऑप्शन में मिल जाता है, सोनल मानसिंह, गीता महालिक और मिनती मिश्रा। कथक डांस फॉर्म से रिलेटेड है आपके पी के कुंजू कुरुप, के रांजम, एम वी नायर, के गोपी और के आर नायर। कुचिपुड़ी से रिलेटेड आपके राजा रेड्डी, राधा रेड्डी, विजयंती माला, विजयंती काशी और वेम्पति चिन्ना सत्यम, ये सब आपके कुचिपुड़ी से रिलेटेड हैं। ये जो टॉपिक है इसकी आप सेपरेट वीडियो देख लें, आपको एग्जाम्स में मदद मिलेगी। फिर अगला क्वेश्चन है हमारा, who among the following won the men's single title in French Open 2022? निम्नलिखित में से किसने फ्रेंच ओपन 2022 में पुरुष एकल का खिताब जीता है? तो इसमें हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका रफेल नडाल। रफेल नडाल जो रहेंगे इनके द्वारा मेंस सिंगल में टाइटल जीता गया है मेंस सिंगल का फ्रेंच ओपन 2022 में। छोटा सा टॉपिक है आपका, सिर्फ चार टूर्नामेंट्स हैं आपकी, French Open, US Open, Australian Open और आपकी एक विंबलडन। ये सिर्फ चार ग्रैंड स्लैम टूर्नामेंट्स होती हैं और इन चार टूर्नामेंट से ही आपके रिपीट कर करके क्वेश्चन करीब पंद्रह से ज्यादा क्वेश्चंस आपके पूछे जा चुके हैं। मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक रहा है, बार बार क्वेश्चंस इसके रिपीट हो रहे हैं। तो यहाँ पे हम ग्रैंड स्लैम टूर्नामेंट्स की बात कर लेते हैं। कल आपकी जो पीछे परसों की जो शिफ्ट हुई थी उसमें आपकी तीनों शिफ्ट में क्वेश्चन देखने को मिले थे। तो यूएस ओपन जो हुआ आपका वो जीता गया कार्लोस अल्कराज जो कि स्पेन के प्लेयर हैं और आपका ईगा स्विटेक के द्वारा फीमेल में पोलैंड की प्लेयर हैं। विंबलडन आपका जीता गया है मेल में नोवाक जोकोविक ने, सर्बिया के प्लेयर रहेंगे, और फीमेल में आपका एलिना राइबकिन के द्वारा जो कि कजाकिस्तान की प्लेयर हैं। फ्रेंच ओपन जीता गया आपका राफेल नडाल के द्वारा जो कि स्पेन से बिलोंग करते हैं और ईगा स्विटेक के द्वारा फीमेल में जो कि पोलैंड से बिलोंग करती हैं। ऑस्ट्रेलियन ओपन जीता गया राफेल नडाल के द्वारा और एशले बार्टी के द्वारा। इसी तरीके से ऑस्ट्रेलियन ओपन और जो यूएस ओपन होता है ये कौन से कोर्ट पे होता है? तो ये हार्ड कोर्ट पे होता है। फ्रेंच ओपन आपका क्ले कोर्ट पे होता है और आपका विंबलडन होता है ग्रास कोर्ट पे। ये भी चीजें हैं जो कि आपको याद रखनी है। फिर हमारा अगला क्वेश्चन या फिर जो हमारा अगला टॉपिक है वो हमारा फेस्टिवल से रिलेटेड रहेगा। फेस्टिवल टॉपिक भी काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट रहा है आपका अभी तक एग्जाम्स में। तो आपका Makar Vilakku festival is celebrated in which state of India? Makar Vilakku महोत्सव भारत के किस राज्य में मनाया जाता है? तो इसमें हमारा करेक्ट आंसर आपका केरला स्टेट था। केरला स्टेट का एक मोस्ट इंपॉर्टेंट फेस्टिवल है आपका मकर विलाकू फेस्टिवल। यहाँ पे हर क्वेश्चन में हम टॉपिक्स कवर कर रहे हैं जो टॉपिक्स आपके एग्जाम्स में मोस्ट रिपीटेड टॉपिक्स हैं। तो फेस्टिवल्स हो जाएंगे हमारे आंध्र प्रदेश के फेस्टिवल है युगाडी फेस्टिवल जिसको तेलुगु न्यू ईयर भी बोला जाता है, डेक्कन फेस्टिवल और ब्रह्मोत्सव फेस्टिवल।
अरुणाचल प्रदेश के आपके हो जाएंगे रेह फेस्टिवल, बुरी बूट फेस्टिवल, म्योको, द्री, पोंगतू, लोसर, मुरुंग, सोलंग, मोपिन और मोम्पा फेस्टिवल। आसाम के हैं आपके अंबुबची फेस्टिवल, बोगाली बिहू, बैसागु और देहिंग पटकई फेस्टिवल। हिमाचल प्रदेश के आपके रक्षधूमनी और आपकी गोची फेस्टिवल। मेघालय के आपके फेस्टिवल है नोंक्रिम फेस्टिवल, खासिस फेस्टिवल, वांगला फेस्टिवल और शद शुक्र फेस्टिवल। तेलंगाना के हो जाएंगे आपके बोनाली बिहू, बो, बोनाली सॉरी बोनाली बिहू अलग आपका रहेगा, बोनाली और आपका भतुकुम्बा, युगाड़ी फेस्टिवल और आपका कोथा कोंडा जतारा। तमिलनाडु के हो जाएंगे आपके पोंगल, थाईपुसम, नत्यांजलि और जलीकट्टू। राजस्थान के आपके गंगौर, बूंदी, डेजर्ट, मत्स्या और आपके शेखावती। गोवा के फेस्टिवल्स हैं आपके लधैना, Fontainhas festival of art, Sunburn festival, Mandu festival, Ghumot fest और आपका चिकल कलो फेस्टिवल। ये सब आपके इंपॉर्टेंट फेस्टिवल्स हैं। बाकी फेस्टिवल्स और भी रहेंगे जिनको आपको कवर करना है। यहाँ पे टॉपिक के रिवीजन के अलावा और भी क्वेश्चंस हैं जो कि आपको जरूर पढ़ने हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा article 19 of the Indian constitution is related to, भारतीय संविधान का अनुच्छेद 19 किससे संबंधित है? तो यहाँ पे आर्टिकल का टॉपिक आ गया। आर्टिकल्स को आप एक बार जरूर कवर कर लें स्टार्टिंग से एंड तक। इसमें हमारा करेक्ट आंसर गारंटी 6 राइट्स। तो आर्टिकल 19 जो है हमारा ये 6 राइट्स को गारंटी करता है हर एक इंडियन सिटीजन को। ये आपका आर्टिकल 19 में बताया गया है। फंडामेंटल राइट्स से रिलेटेड हो जाएगा। आर्टिकल 12 से 35 तक हमारे फंडामेंटल राइट्स हैं। मोस्ट रिपीटेड टॉपिक रहेगा। तो आर्टिकल 14 में आपका इक्वालिटी बिफोर लॉ आता है, 15 में आता है prohibition of discrimination on the grounds of religion, race, caste, sex और प्लेस ऑफ बर्थ। 16 में आता है equality of opportunity in matters of public employment, 17 में अनटचेबिलिटी, 18 में टाइटल्स, 19 में जो हमारा क्वेश्चन था 6 राइट्स गारंटी होते हैं, 20 में protection respect of conviction for offence, 21 में protection of life and personal liberty, 22 में protection against arrest and detention, 23 में prohibition of traffic in human being and forced labour, 24 में prohibition of employment of childrens under 14 in factories mines, 26 में freedom to manage religious affairs और 32 में हमारा remedies for enforcement of fundamental rights हमारा आता है। फिर हमारा अगला क्वेश्चन क्या पूछा गया, तो हमारा अगला क्वेश्चन है who among the following is also known as Punjab Kesari. निम्नलिखित में से किसे पंजाब केसरी के नाम से भी जाना जाता है? तो ये जो टॉपिक रहेगा इससे भी आपके 10 से ज्यादा क्वेश्चन पूछे जा चुके हैं जो हमारे निकनेम्स हो जाते हैं। यहाँ पे निकनेम्स हमने सिर्फ हम पर्सन्स की ही बात नहीं कर रहे हैं, पर्सन्स के निकनेम भी आपको कवर करने हैं और साथ साथ में जो हमारी सिटीज के निकनेम्स हैं वो भी आपको कवर करने हैं। दोनों टॉपिक्स एक ही आपके निकनेम्स वाले टॉपिक हो जाएंगे। तो पंजाब केसरी के नाम से जाना जाता है लाला लाजपत राय को। लाला लाजपत राय जो रहेंगे आपके, इनको पंजाब केसरी के नाम से भी जाना जाता था।
अगर निकनेम्स की बात करी जाए तो बंगाल टाइगर रहेंगे Bipin Chandra Pal, grand old man of India हैं दादा भाई नौरोजी, नेताजी या फिर प्रिंस ऑफ पैट्रियट बोला जाता है आपका सुभाष चंद्र बोस को, बादशाह खान रहेंगे खान अब्दुल गफार खान, देशबंधु हैं चितरंजन दास, केरला गांधी के केलप्पन रहेंगे, नाइटिंगल ऑफ इंडिया है Sarojini Naidu, iron man of India Vallabh Bhai Patel, Desh Ratna है राजेंद्र प्रसाद, प्रिंस ऑफ बेगर हैं आपके मदन मोहन मालविया और फादर रहेंगे इंडियन रेनेसेंस के राजा राम मोहन रॉय। तो ये आपके निकनेम्स हो जाएंगे जो आपको ध्यान रखने हैं। सेपरेट वीडियो भी है इस टॉपिक की चैनल पे। फिर अगला जो टॉपिक है हमारा वो शेड्यूल आपका रहेगा, शेड्यूल का और अमेंडमेंट एक्ट का। इन दोनों चीजों को भी आप जरूर एक बार पढ़ लें, एग्जाम में काफी क्वेश्चंस आपके बने हैं। तो ninth schedule was added to Indian constitution by which amendment act. तो भारतीय संविधान में नौवीं अनुसूची जोड़ी गई जिसके द्वारा संशोधन अधिनियम। तो कौन से अधिनियम, संशोधन अधिनियम के द्वारा जो नौवीं अनुसूची है उसको भारतीय संविधान में जोड़ा गया था। तो इसमें हमारा correct answer first amendment act, जो पहला अमेंडमेंट हुआ था 1951 में, उसके द्वारा जो नाइन्थ शेड्यूल है उसको हमारे इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में, भारतीय संविधान में जोड़ा गया था। यहाँ पे कुछ शेड्यूल अमेंडमेंट्स एक्ट्स की हम यहाँ पे बात करेंगे। एस सी एस टी जो कमीशन है आपका वो sixty fifth amendment act of 1990 के थ्रू ऐड हुआ। वोटिंग एज को 21 ईयर से 18 कर दिया गया sixty first amendment act of 1989 के थ्रू। राइट टू प्रॉपर्टी को डिलीट कर दिया गया फंडामेंटल राइट से forty fourth amendment act of 1978 के थ्रू। दिल्ली को नेशनल कैपिटल टेरिटरी का दर्जा मिला sixty ninth amendment act of 1991 के थ्रू। पंचायती राज सिस्टम को ऐड किया गया seventy third amendment act of 1992 के थ्रू। कॉन्स्टिट्यूशनल रिकॉग्निशन मिला म्युनिसिपैलिटीज को seventy fourth amendment act of 1992 के थ्रू। सोशलिस्ट, सेक्युलर और इंटीग्रिटी, इन तीनों वर्ड्स को प्रियम्बल में ऐड किया गया forty second amendment act of 1976 के थ्रू। इसमें आपका जो एटी सिक्स्थ अमेंडमेंट एक्ट रहेगा, एटी नाइन्थ अमेंडमेंट एक्ट रहेगा, ये आपसे एग्जाम्स में पीछे बहुत बार पूछे गए हैं। तो ये आपका अमेंडमेंट का जो टॉपिक है आप इसको भी फुल डिटेल में कवर कर लें, एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। जो हमारी ई बुक है 9 से 15 मार्च वाली, उसमें आपको सारे टॉपिक्स ये जो हैं इनकी डिटेल मिल जाएगी। अगला क्वेश्चन है फिर हमारा, Brajbhushan Kabra is related to which musical instrument. Brajbhushan Kabra किस वाद्य यंत्र से संबंधित है? तो musicians related to musical instrument, ये भी आपके CHSL एग्जाम का मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक रहा है। इसमें हमारा करेक्ट आंसर गिटार हो जाएगा। जो गिटार म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट होता है उसको प्ले करते हैं आपके ब्रजभूषण काबरा। अब यहाँ पे जो हमारे म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट्स हैं कुछ उनकी बात करेंगे तो हमारा पर्सन्स रहेंगे आपके, उनको देख लेते हैं। तो पंडित रवि कुमार रविशंकर रहेंगे जो कि सितार प्ले करते हैं, पंडित शिव कुमार शर्मा संतूर प्ले करते हैं, सजाद हुसैन सुरबहर प्ले करते हैं, जिया मोहिद्दीन खान बीना प्ले करते हैं, असद अली खान रुद्र वीणा, पंडित विश्व मोहन भट्ट रहेंगे मोहन वीणा के इन्वेंटर, शकूर खान और पंडित राम नारायण है, सारंगी प्ले करते हैं, ब्रजभूषण काबरा गिटार प्ले करते हैं, कृष्ण राम चौधरी और अली अहमद हुसैन शहनाई प्ले करते हैं, हरिप्रसाद चौरसिया और पन्नालाल घोष फ्लूट प्ले करते हैं, जाकिर हुसैन, अल्लाह राखा, सबीर खान और पंडित किशन महाराज ये आपके तबला जो म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट है उसको प्ले करते हैं। आप नीचे देख सकते हैं एक PLAYLIST है हमारी ऑल STATIC GK topic के नाम से, जिसमें 200 से ज़्यादा टॉपिक कवर कराए गए हैं। इस PLAYLIST का जो लिंक है वो आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आप डिस्क्रिप्शन में जाके, अ, जो ये हमारी PLAYLIST है इसमें सेपरेट वीडियोस को देख सकते हैं। तो ये टोटल हमारे 9 टॉपिक्स हैं। इसके अलावा और भी टॉपिक्स रहेंगे जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट हैं आपके एग्जाम्स के लिए, वो भी आपको हम, अ, सेपरेट वीडियो में जो हमारी पुरानी वीडियोस हैं एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस की, आप उनमें कवर कर सकते हैं, उनमें आपको मिल जाएंगे। तो ये जो टॉपिक्स हैं आपके 9 के 9 टॉपिक्स, अ, इनसे रिलेटेड इन क्वेश्चंस के अलावा जो बाकी क्वेश्चंस भी हैं आप उनको भी ज़रूर एक बार बिल्कुल डिटेल में पढ़ लें, क्योंकि ये ऐसे टॉपिक्स हैं जिनसे आपके मिनिमम 10 क्वेश्चन तो हर आपके अभी तक टोटल जो CHSL का एग्जाम हुआ है उसमें पूछे जा चुके हैं। तो मोस्ट रिपीटेड आपके टॉपिक्स ये हो जाएंगे। अब यहाँ पे एक क्विज का क्वेश्चन है जिसका आंसर आप सभी को कमेंट बॉक्स में टाइप करना है। Who among is the author of the book Train to Pakistan? तो ट्रेन टू पाकिस्तान जो पुस्तक है ये किसके द्वारा लिखी गई है? इस क्वेश्चन का आंसर आप सभी लोग कमेंट बॉक्स में एक बार टाइप करके हमको जरूर बताएं। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो वीडियो को लाइक करें। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें। आपको इसी तरीके से एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस हमारे चैनल पे प्रोवाइड कराए गए हैं। आपके जो बाकी और एग्जाम्स आ रहे हैं, आपके C H S, आपका CHSL का एग्जाम कंप्लीट होने वाला है, 2 शिफ्ट बच रही हैं बस। उसके अलावा आपका MTS का एग्जाम अगले महीने से आपका स्टार्ट होना है, तो उसके लिए जो क्वेश्चंस आपके रहेंगे इंपॉर्टेंट, उसकी सीरीज भी आपको जल्द ही हमारे चैनल पे प्रोवाइड कराई जाएगी। तो आप चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें, जिससे कि आपको अगर और किसी एग्जाम की तैयारी भी करनी हो तो उसमें भी आपको मदद मिल सके। धन्यवाद।